और पिछले वीक और इस फाइनेंशियल ईयर की लास्ट ट्रेड को हम कैसे भूल जाएं, सिक्सटीन रुपीज़ पे बाय किया, दो सौ एक पे बेचा indicator के साथ। लास्ट वीक निफ्टी में नेट नेट 400 प्लस पॉइंट्स बने हैं स्पॉट चार्ट पे, और बैंक निफ्टी में नेट नेट 600 प्लस पॉइंट्स बने हैं। कल के दिन पे निफ्टी का सीधा सा हिसाब है, या तो ये इसको तोड़ के बहुत ऊपर चले जाएगा, या ये यहाँ से रिजेक्शन लेके बुरी तरह से गिर के इस ट्रेंड लाइन तक आ जाएगा। मैं आप सब भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। तो इस फ्राइडे मैं वीकली रिजल्ट की वीडियो नहीं शूट कर पाया था, वैसे ही ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे तीन दिन ही तो काम हुआ था indicator में, तो तीन दिन का रिजल्ट ही शेयर करना था। बट फ्राइडे मैंने एक लर्निंग वीडियो स्केड्यूल की हुई थी आपके लिए, तो मैंने वो डाली थी फॉरेक्स ट्रेडिंग ऊपर। सैटरडे मैंने गामा ब्लास्ट की वीडियो स्केड्यूल की हुई थी, वो डालनी थी, इसलिए सैटरडे भी नहीं डाल पाया। आज संडे की कोई ऐसी वीडियो नहीं थी, प्लस कल का मार्केट का एनालिसिस भी शेयर करना है, तो मैंने कहा आज आपको indicator का इस वीक का रिजल्ट भी दिखा देते हैं। देखो, हम निफ्टी और बैंक निफ्टी के रिजल्ट्स की बात हमेशा करते आए हैं indicator में। अब indicator में निफ्टी पे इस वीक 39 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस दिया ट्यूसडे को। मंडे को नो ट्रेडिंग डे था, छुट्टी थी होली की। ट्यूसडे को 39 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस गया। पहले ट्रेड में माइनस ट्वेंटी फोर, दूसरे में माइनस फिफ्टीन दिखा भी देता हूँ। ये स्पॉट चार्ट का स्टॉप लॉस है, ये स्पॉट चार्ट का स्टॉप लॉस है। ये ट्यूसडे का दिन था, ये देखो दोनों ट्रेड्स में स्टॉप लॉस साइडवेज डे था, इतना उतना स्टॉप लॉस तो जाएगा साइडवेज डे पे। उसके बाद वेडनेसडे, वेडनेसडे को 81 पॉइंट्स फर्स्ट ट्रेड में मिले, 40 पॉइंट सेकंड ट्रेड में मिले, 121 पॉइंट्स। थर्सडे को 211 पॉइंट्स फर्स्ट ट्रेड में मिले, 147 पॉइंट सेकंड ट्रेड में मिले, 358 पॉइंट। मतलब मिला जुला के भी अगर मैं बात करूं तो आपको लगभग 450 के करीब point after stop loss Nifty में मिला। 450 पॉइंट का मतलब दो ढाई सौ पॉइंट प्रीमियम में, मतलब तीन दिन में 200 से 250% का रिटर्न। और आप 200 से 250% रिटर्न की जो बात कर रहे हो, आपको मैंने कल के वीडियो में भी दिखाया था, एक सिंगल ट्रेड में ही पैसा 11 गुना कर दिया था, एक सिंगल ट्रेड में ही एक्सपायरी वाले दिन पे। अभी ये चीज मैं बीच में इंक्लूड नहीं कर रहा। ये आप देखो सिक्सटीन रुपीज पे बाय किया, टू जीरो वन रुपीज पे निकाला indicator के साथ, क्योंकि indicator प्रीमियम चार्ट पे भी अप्लाई होता है। और ये वाला ट्रेड प्रीमियम चार्ट पे करके सोलह रुपए पे बाय करके दो सौ पे निकाला था, वो तो किया ही था। चलो वो मैं अभी यहाँ पे नहीं डाल रहा रिजल्ट्स में, मैं आपको नॉर्मल रिजल्ट्स दिखा रहा हूँ कि कितने पॉइंट्स निफ्टी में बने। अब बात करता हूँ बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी में देखो ट्यूसडे को minus seventy plus eighty nine, मतलब almost C T C nineteen points plus, आपको वेरीफाई भी करा देता हूँ मैं। ये ट्यूसडे का डे था, minus seventy points plus eighty nine points, ठीक है। वेडनेसडे को कोई भी ट्रेड नहीं है यहाँ पे, इसने सेल दिया हुआ है यहाँ पे, बट कोई भी ट्रेड नहीं है क्योंकि हमारी पांच कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई। Indicator में हम पांच कंडीशंस के साथ काम करते हैं, जब तक वो पांच पूरी ना हो तब तक नो ट्रेड होता है। ये, ये पांच कंडीशन हम indicator के यूजर्स को एक वीडियो बना के देते हैं। और आपका थर्सडे को 324 पॉइंट्स एक ट्रेड में और 330 पॉइंट दूसरे ट्रेड में। तो मतलब मिला जुला के अगर मैं बात करूं 600 से 650 पॉइंट बैंक निफ्टी में तीन दिन के अंदर अंदर इसने निकाले। अगर आप मिडcapnifty का भी रिजल्ट देखना चाहते हो तो वो भी देख सकते हो, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। मिडcapnifty में ये रिजल्ट था आपका थर्सडे के दिन को, फ्राइडे हॉलीडे थी गुड फ्राइडे की, ये थर्सडे के दिन पर रिजल्ट था। सेकंड ट्रेड ये थी मिडcapnifty की, 32 पॉइंट्स इसमें, 71 पॉइंट्स इसमें। वेडनेसडे के डे पे ये रिजल्ट था, इसमें आपको मिले 44 पॉइंट्स, इसमें आपको मिले 26 पॉइंट्स, ठीक है। और मंडे के दिन पे ये रिजल्ट, ट्यूसडे के दिन पे ये रिजल्ट था कि एक स्टॉप लॉस था और एक टारगेट था 44 पॉइंट्स का। तो मिडcapnifty में भी 200 से 250 पॉइंट मिले हुए हैं तीन दिन के अंदर अंदर। कल है मिडcapnifty की एक्सपायरी। अब कल के दिन पे मिडcapnifty को ट्रेड करने के लिए आपको indicator यूज करना है तो मेरे लाइव में आ जाओ, लाइव में indicator के साथ मिडcapnifty के प्रीमियम पे ट्रेड करवा दूंगा अगर आप कहोगे। नहीं तो निफ्टी बैंक निफ्टी तो हम ट्रेड करते ही करते हैं indicator लगा के अपने लाइव में। और ये जो ट्रेड्स किए गए हैं ये लाइव ट्रेडिंग के ट्रेड्स हैं। और मेरे भाई लोग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कंफर्म कर देना, जो भाई लाइव में होते हैं या जो बात जो भाइयों के पास indicator है, जो बहनों के पास indicator है, वो कंफर्म कर देना कि मैं सही कह आया हूँ या नहीं। ये जो ट्रेड्स मैंने यहाँ पे दिखाए हैं यही वेरीफाइड ट्रेड्स है indicator के साथ, कहीं पे मैं झूठ तो नहीं बोल रहा अपने सब्सक्राइबर्स के साथ। ये कमेंट डाउन जरूर कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। अब चलते हैं कल की मार्केट एक्सपायरी कैसे हो सकती है मिडcapnifty की। ये लेवल्स मैंने मिडcapnifty की लास्ट एक्सपायरी पे ड्रॉ किए थे फ्राइडे को वाले दिन। अब कल फिर से मिडcapnifty की एक्सपायरी, आप देखो ये लेवल्स पूरा वीक ओबे हुए हुए हैं। मैं आपको सिंपल सा 4 आवर्स के टाइम फ्रेम पे, पहले डेली टाइम फ्रेम पे देखो डोजी कैंडल बनी है। अब डोजी कैंडल का मतलब क्या होता है, यहाँ से मार्केट यहाँ तो डाउन आ सकता है या ब्रेकआउट दे सकता है। This, this is the meaning of the doji candle. अगर तो मिडcapnifty में यहाँ से ब्रेकआउट आएगा तो आपके पास मिडcapnifty में 1 डे के टाइम फ्रेम पे एक ट्रेंड लाइन बनती है, ये वाली। This is a trend line on 1 day time frame. अगर मिडcapnifty में 1 डे के टाइम फ्रेम पे यहाँ से ब्रेकआउट आता है आपका, तो आपके पास फिर जो इसका टारगेट बनेगा ना, वो मैं आपको पाथ से बता देता हूँ। यहाँ तक का एक छोटा सा टारगेट आपको मिडcapnifty में मिलेगा। ये छोटा सा टारगेट भी कितना है, 214 पॉइंट का। अगर देखो मिडcapnifty थोड़ा सा छोटे टाइम फ्रेम पे चले जाते हैं हम, अगर मिडcapnifty यहाँ पे जो इसने एम पैटर्न बनाया है इसकी नेक लाइन को तोड़ता है, मतलब 10,475 से नीचे निकलता है, 10,475 से नीचे, तो आपको मिड कैप में टारगेट मिलेगा 10,300 का। अपसाइड के लिए टारगेट होगा 10,725 का और डाउन साइड के लिए टारगेट होगा टेन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का। होगा कब? अपसाइड के लिए तब होगा जब ये इस लेवल को निकालेगा। ये लेवल है आपका दस पाँच सौ पचहत्तर का और डाउन साइड के लिए होगा दस चार सौ पचहत्तर का। जब तक इस रेंज के बीच में रहेगा five seventy five, four seventy five, mid cap में आपने नो ट्रेड करना है, कोई भी सिंगल ट्रेड मिड कैप में नहीं करना। निफ्टी का भी मार्केट एनालिसिस देख लेते हैं क्योंकि हम ज़्यादातर यहाँ पे निफ्टी ट्रेडर्स ही हैं। निफ्टी अगर मैंने लास्ट जो आपके साथ एनालिसिस किया था ना, उसके बेसिस पे आप निफ्टी को देखोगे तो यहाँ पे एक ट्रायंगल पैटर्न बन रहा था। ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट आता है और ब्रेकआउट आके ट्रायंगल पैटर्न का अब एक पुल बैक है। अब निफ्टी के लिए ये मेक और ब्रेक है। अगर तो निफ्टी यहाँ पे इस लेवल को तोड़ता है तो ये अपने नए हाइस की तरफ जाएगा, जिसमें फर्स्ट टारगेट इसके पास बाईस हज़ार छः सौ दस का होगा, उसके बाद बाईस हज़ार छः सौ सत्तर का होगा, उसके बाद इसके पास जो टारगेट होंगे ऊपर लगभग बाईस सात सौ बीस और देन तेईस हज़ार आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इसको जाते हुए, अगर ये इसको तोड़ देता है। अगर ये यहाँ से वापस की जर्नी स्टार्ट कर देता है, इसके नीचे कहीं पे आ जाता है ये, तो फिर आपके पास ये टारगेट है मिड कैप का, और सॉरी निफ्टी का, ये एक ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन का टारगेट है और ये टारगेट है, ये निफ्टी के टारगेट्स है। बाकी फिर से वही बात कहना चाहूँगा, अगर आप इंडिकेटर के साथ ट्रेड करते हो आपको प्राइस एक्शन ये वाला समझने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इंडिकेटर प्राइस एक्शन सब कुछ ऑटोमेटिक बना के देगा आपको। अगर आप प्राइस एक्शन लेवल्स के साथ ट्रेड करते हो, उन पर विश्वास करते हो, तो मैं आपको ये वीडियो में हर वीडियो में लेवल्स इससे देता हूँ ताकि आप लेवल बेस्ड ट्रेडिंग भी कर पाओ, जो लेवल बेस्ड ट्रेडिंग में ज़्यादा खुश रहते हैं। या आप यही लेवल्स इंडिकेटर में उठा के भी लगा सकते हो डबल कंफर्मेशन के लिए, जैसी आपकी मर्जी है। तो होप आपको निफ्टी के रिजल्ट्स दिख गए हैं क्या आए हैं, बैंक निफ्टी के दिख गए हैं क्या आए हैं, मिडcapnifty के रिजल्ट दिख गए हैं क्या आए हैं। Thank you for watching the video. कल लाइव में मिलते हैं। Good night, take care, have a great day and happy trading.